क्या आपने कभी नारियल के तेल को स्विच बोर्ड में यूज किया है? नहीं किया है फ्रेंड्स, तो एक बार ज़रूर करके देखिएगा। तो चलिए लेट न करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टिप्स है मेरा दोस्तों चार्जर को लेकर के। चार्जर हमारा क्या होता है कि डेली यूज का चीज़ है, मेरा बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, डेली डस्ट वगैरह पड़ जाता है। देख सकते हैं मेरा भी चार्जर कितना ज़्यादा गंदा हुआ है, क्योंकि जब से मैं फ़ोन ली हूँ उस समय से एक बार भी नहीं साफ़ की हूँ, तो बहुत ज़्यादा इस पर डस्ट वगैरह पड़ के काला काला ब्लैक ब्लैक हो गया है दोस्तों। शायद आप सबको कैमरा में नहीं दिख रहा होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा हमारा ये चार्जर गंदा है। तो मैं साफ़ कर रही थी तो मैं सोची कि क्यों ना आपके साथ मैं वीडियो को शेयर कर दूँ। हमको यहाँ पे कोलगेट ले लेना है वाइट वाला। हाँ दोस्तों, वाइट वाला कोलगेट क्लीनिंग का बहुत अच्छा काम करता है। थोड़ा सा आप इसमें कोलगेट लगा लीजिए, उसके बाद आप या तो कपड़ा नहीं तो ब्रश से आप इसको चारों तरफ अच्छा से रगड़ दीजिए। आप अगर आपका ज़्यादा गंदा हो तो थोड़ा टाइट हाथों से रगड़िए, नहीं तो फिर हल्का हाथों से आप रगड़िए। इतना सुंदर सा आपका क्लीन हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल न्यू के जैसा हो जाएगा। जैसे आप न्यू खरीद के लाए हैं वैसे आपका चार्जर हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर साफ़ करके देखिएगा। अभी हम आपके सामने रिजल्ट दिखा रहे हैं कि कैसे मेरा चार्जर इतना ज़्यादा गंदा था, बिल्कुल क्लीन हो जाता है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगेगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि इस वीडियो के माध्यम से और सब हमारी हाउसवाइफ बहनों को कुछ सीख मिल सके। टिप्स में पैसा नहीं लगती है दोस्तों, फ्री का टिप्स होता है और घंटों का काम मिनटों में होता है, ढेरों पैसों के बचत भी होती है दोस्तों। अगर हम सब टिप्स और ट्रिक लगा के काम करते हैं तो हमारा काम बहुत आसान भी हो जाता है और बहुत ज़्यादा हमारा मनी सेविंग भी होता है दोस्तों। तो क्यों ना हम टिप्स और ट्रिक लगा के अपना कामों को आसान करें। सभी हाउसवाइफ यही चाहती है कि हम थोड़ा सा कोई भी उपाय अगर हमारा मिल जाता तो हमारा घंटों का काम मिनटों में हो जाता। तो वीडियो को पूरा देखा कीजिए आप सब, तब भी आप सबको वीडियो समझ में आएगी दोस्तों। बिना एक रुपया खर्च की टिप्स होती है दोस्तों, बिल्कुल घर के सामान रीयूज आइडिया से हम यूज करके आप सबको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों हमारा चार्जर बिल्कुल क्लीन हो चुका है दोस्तों, आप सबके सामने रिजल्ट है दोस्तों। बिल्कुल मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगी है हमको, बिल्कुल हल्का हल्का हाथों से हम रगड़े और बिल्कुल चार्जर हमारा क्लीन हो चुकी है। और आप अच्छे से इसको कोई कपड़ा से आप पोंछ लीजिए, इसमें पानी आप ना डालिएगा दोस्तों, नहीं तो आपका चार्जर ख़राब हो जाएगा। आपको पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो है ना कमाल की आइडिया दोस्तों। अगली टिप्स हमारा चार्जर को ही लेकर के है। कई बार क्या होता है कि हम सब केबल यहाँ पे टूट जाता है, क्योंकि केबल वहाँ पे ज़्यादा भार पड़ता है केबल पर। तो इसको क्या करना है, जब भी आप मार्केट से चार्जर खरीद के लाइए तो उसके पहले आप यहाँ एक लब्बड़ पतला वाला आप ले लीजिए और इसमें ऐसे आप लगा दीजिए। अगर आप ऐसे लगा देते हैं तो आपका केबल बिल्कुल वहाँ पे जोड़ नहीं पड़ेगा, भार नहीं ज़्यादा पड़ेगा और ना ही तो आपका केबल वहाँ पे टूटेगा दोस्तों।
तो आप एक बार ज़रूर इस उपाय कीजिएगा। जब भी अगर आप चार्जर न्यू खरीद के लाते हैं या तो केबल लाते हैं तो अगर आप इससे पतला वाला रबड़ लेके ऐसे आप लगा दीजिएगा तो बिल्कुल आपका चार्जर बहुत दिन चलेगा, बिल्कुल नहीं टूटेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये भी आइडिया आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। बढ़ते हैं अगली आइडिया। अगली आइडिया हमारा कैंची को लेकर के है दोस्तों। कई बार क्या होता है कि मतलब बार बार हमको कैंची को पजवाना पड़ता है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो क्यों ना हम घर के थोड़ा सा टिप्स एंड ट्रिक के कैंची को पजा सकते हैं लगा के, क्योंकि कैंची का तो यूज हम सबको बराबर होती है, या तो किचन में कहीं भी कैंची का यूज, या तो कपड़ा भी सिल रहे हैं तब भी अगर छोटा वाला भी कैंची किचन में यूज के लिए आप रखें तो उस वो भी हमारा भोथर पड़ जाता है, बिल्कुल काटना बंद कर देता है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे दोस्तों, आप देखिएगा बिल्कुल आपका कैंची में धार अच्छा से लग जाएगा, आपको बाहर बाहर भेजने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा दोस्तों, बिना एक रुपया खर्च की। हमको क्या करना है, यहाँ पे नेल पेंट के एक डब्बा आप ले लीजिए और उससे दोस्तों आप अच्छे से इस पे रब कीजिए। आप देखिएगा अच्छे से अगर आप रब करते हैं, जिससे इस, जितना भी आपका इसमें बैठा हुआ होगा, आजकल जंग लग जाता है बरसात के दिनों में, सारा जंग आपका निकल जाएगा इससे। और जो हमारा कांच का बोतल है नेल पेंट का, उससे हमें धार लगाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। आप सब एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा दोस्तों। हम ट्राई किए हैं अपने कैंची को। मैं जब भी मेरा कैंची नहीं काटता है तो मैं यही उपाय करती हूँ दोस्तों। साल में एक आध बार ही हम इसको पजवाते हैं दोस्तों। देख सकते हैं कैसे धार हमारा लगना स्टार्ट हो गया है दोस्तों, आपके सामने, आप सबके सामने रिजल्ट है दोस्तों। तो हमको अच्छे से बोतल से इसमें लगड़ना है दोस्तों, यानी कि थोड़ा सा नहीं लगड़ना है, अच्छे टाइट हाथों से आप लगड़िएगा अच्छे से, तब भी इसमें आपका धार आएगा दोस्तों। आप अभी हम रिजल्ट आपको लगड़ के दिखाते हैं दोस्तों। इतना अच्छा से कैंची काटना स्टार्ट कर देता है दोस्तों, लगता है कि हम सब बाहर से इसमें धार लगवा के मंगवाए हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों कैंची मेरा कैसे पनपना के काटने लगा। तो है ना कमाल की आइडिया दोस्तों, बिल्कुल बिना एक रुपया खर्च के हम घर से थोड़ा सा टिप्स लगा के अपने कैंची को पजा सकते हैं दोस्तों। है ना कमाल की आइडिया, है ना ढेरों बचत। अगर हम सब बाहर कैंची को पजवाने के लिए भेजते हैं तो पचास सौ रुपया लग ही जाता है। तो बचा ना दोस्तों, मनी सेविंग है ना कमाल की आइडिया, बिना खर्च के अगर हम थोड़ा सा टिप्स एंड ट्रिक लगा के काम करेंगे तो हमारा घंटों का काम मिनटों में भी होगा और ढेरों पैसों की बचत होगी, क्योंकि आज की ज़माना बहुत ज़्यादा महंगाई की ज़माना है। तो अगर हम टिप्स और ट्रिक लगा के घर को चलाएंगे तो हमारा घर अच्छे से सेविंग हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद है आपको ये भी आइडिया पसंद आई होगी। अगली आइडिया की तरफ बढ़ते हैं। अगली आइडिया हमारा स्विच बोर्ड को लेकर के है। कई बार क्या होता है कि स्विच बोर्ड में बहुत ज़्यादा गंदा बढ़ जाता है, हम सबको साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे कोई भी नारियल का आप तेल ले लीजिए और कॉटन ले लीजिए। कॉटन में थोड़ा सा दो तीन बूंद नारियल का तेल आप डाल दीजिए, ज़्यादा नहीं डालना है आपको, दो तीन ही बूंद डालना है। और हाँ दोस्तों, जब भी आप स्विच बोर्ड को साफ़ कीजिएगा तो पैरों में चप्पल ज़रूर पहन के रहिएगा, बिना चप्पल के मत साफ़ कीजिएगा, नहीं तो करेंट का डर रहता है। ऐसे तो नारियल का तेल और कॉटन में करेंट नहीं आता है, लेकिन फिर भी हमको सतर्क होकर भी काम करना चाहिए।
इलेक्ट्रीशियन वाला। तो इस तरह से आप देखिए, अगर आप लगड़ दीजिएगा तो बिल्कुल आपका जो भी डस्ट होगा सारा साफ़ हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा स्विच बोर्ड बहुत ज़्यादा काफ़ी गंदा हो गया था, मैं इसलिए नहीं साफ़ कर रही थी कि ताकि आप सबके साथ मैं वीडियो शेयर कर सकूँ। तो है ना, ये भी कमाल की आइडिया दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों तो वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से आप इसको रगड़ लीजिए, कुछ भी कोई चीज़ कोई भी केमिकल का ज़रूरत नहीं है आपको, मात्र आप नारियल का तेल से रगड़ के कपड़ा से आप इसको पोंछ दीजिए। उसके बाद आपका स्विच बोर्ड बिल्कुल लाइटिंग चमकदार हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद है आपको ये भी आइडिया बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी दोस्तों, और अच्छा लगी हो तो आप सब ट्राई ज़रूर कीजिएगा। देख सकते हैं हम नज़दीक से दिखा रहे हैं दोस्तों कितना हमारा स्विच बोर्ड बिल्कुल क्लीन हो गया है, चमकदार हो गया है दोस्तों। बढ़ते हैं अगली आइडिया। अगली आइडिया है बच्चों को टी शर्ट के लेकर के। टी शर्ट कई बार क्या होता है दोस्तों कि टी शर्ट के गला बच्चों लोग को गिरने लगता है। बड़ा गला अगर हम सब ले आते हैं मार्केट से तो बिल्कुल गिरने लगता है, बच्चे लोग पहनना नहीं चाहते हैं, या तो भी थोड़ा सा पुराना टी शर्ट हो जाता है तब भी ऐसा होता है। तो हमें क्या करना है कि देख सकते हैं ऐसे दो ठो आप दोनों तरफ से चून बैठा लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आप सिलाई लगा लीजिए दोस्तों। आप मेरा टी शर्ट तो यहाँ पे न्यू है, लेकिन हम बताने के लिए आप सबको लगा रहे हैं, फिर हम इसको निकाल देंगे। ऐसे आप इसमें सिलाई लगा लीजिए। अगर आपका बच्चे लोग पहनना नहीं चाहते हों, आपका बच्चे का गला बड़ा हो गया हो, चू रहा हो दोनों तरफ से, तो ये उपाय करके आप टी शर्ट को पहना सकते हैं। ऊपर से एक कोई भी बटन आप रंग लेकर इसमें टाँग दीजिए, टी शर्ट का नया लुक हो जाएगा दोस्तों, और बच्चे लोग पहनना भी चाहने लगेंगे, क्योंकि बच्चे लोग को कुछ अलग नया करके दीजिए तो ज़्यादा ही पसंद करते हैं बच्चे लोग। तो उम्मीद है आपकी सारी टिप्स आप सबको पसंद आई होगी दोस्तों। पसंद आई होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम बटन टाक दे रहे हैं। तो चलिए इसी के साथ अपना वीडियो को मैं एंड करूँगी, और कमेंट बॉक्स में अपना अपना राय ज़रूर दीजिएगा कि आज की वीडियो टिप्स एंड ट्रिक आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी होगी तो भी बताइएगा, ना अच्छी लगी हो तो भी बताइएगा दोस्तों। और ये भी बताइएगा कि आप सब हमारी वीडियो को कहाँ कहाँ से देखते हैं दोस्तों, ताकि मैं आप सबको धन्यवाद बोल सकूँ और हमें भी तो पता चले कि हमारी वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचती है दोस्तों। तो चलिए इसी के साथ अपने वीडियो को हम एंड करती हूँ। मिलती हूँ एक और अच्छे टिप्स एंड ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। Thanks for.